हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Sujeet में। तो दोस्तों आज हम class 12 के फिजिक्स के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों इसमें हम लोग कवर करेंगे ऑप्टिक्स चैप्टर के जितने भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनते हैं, यानी कि जो बार बार बोर्ड एग्जाम पूछे जाते हैं, उन सभी प्रश्नों को हम लोग मात्र एक ही वीडियो में कवर करने वाले हैं, ऑल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को। तो आप सभी अंत तक बने रहेगा दोस्तों, क्योंकि इस पार्ट से जो है लगभग 10 नंबर के लिए बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये अगर एक वीडियो कवर कर लेंगे तो आपका 10 नंबर जो है पूर्णतः क्लियर हो जाएगा इसी वीडियो के माध्यम से। तो चलिए दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हम लोग बारी बारी से प्रश्न को। और यहाँ पे फर्स्ट नंबर प्रश्न है कि वस्तु से छोटा आभासी प्रतिबिंब निम्नलिखित में से किस दर्पण में प्राप्त होता है। बार बार बोर्ड एग्जाम पूछा जाता है कि वस्तु से छोटा आभासी प्रतिबिंब निम्नलिखित में से किस दर्पण में जो है प्राप्त होता है। ऑप्शन है समतल से, अवतल से, उत्तल से और डी है इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी का आंसर आ जाना चाहिए अब तक कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि by which of the following mirror virtual image smaller than an object. तो देखिए यहाँ पे वस्तु से छोटा पूछा गया है, तो वस्तु से छोटा जो है किस में होता है, तो ये जो होता है वह उत्तल, यहाँ पे उत्तल दर्पण में होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और समतल दर्पण में क्या होता है, जितना बराबर वस्तु रहेगा उतना ही बराबर जो है उसका प्रतिबिंब बनता है। अवतल दर्पण में क्या होता है कि जितना बड़ा जो है यहाँ पे वस्तु रहेगा उससे भी बड़ा जो है इसमें प्रतिबिंब बनता है, याद रखिएगा दोस्तों। और अवतल दर्पण का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो हजामती दर्पण में जो है वह अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, ये भी याद रखिएगा क्योंकि बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा option number C, C is the right answer for this question. Next ना प्रश्न है, और यहाँ पे प्रश्न है कि किस कारण से हवा का बुलबुला पानी के अंदर चमकता हुआ नजर आता है, ये what cause the air bubble to glow inside the water. तो यहाँ पे इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा कि किस कारण से हवा का बुलबुला जो है पानी के अंदर चमकता हुआ नजर आता है। ऑप्शन है परावर्तन, अपवर्तन, विवर्तन और डी है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो यहाँ पे इस प्रश्न को देखते ही आप सभी का आंसर आ जाना चाहिए, क्योंकि ये प्रश्नोत्तर आप सभी के बीच बहुत बार हम करवा चुके हैं। तो उम्मीद करते हैं आप सभी ऑप्शन नंबर सी डी के साथ जा रहे हैं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और डी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और ऑप्टिकल फाइबर जो है वह इसी सिद्धांत पर जो है कार्य करता है, यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर याद रखिएगा, यानी कि प्रकाश तंतु। और जो मृग मरीचिका जो होती है, मृग मरीचिका की जो घटना होती है, ये भी जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर जो है कार्य करते हैं, याद रखिएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि जल और कांच के अपवर्तनांक क्रमशः चार अपन तीन और दो अपन सॉरी तीन अपन दो है, तो जल का कांच के सापेक्ष अपवर्तनांक क्या होता है। देखिए जो अगर पूछेगा जल का कांच के कांच की अपेक्षा अपवर्तनांक, तो जल वाला ऊपर रखेंगे तो यहाँ पे चार अपन तीन हो जाएगा और बाटा में यहाँ पे कांच का कितना दिया है दिया गया है तो तीन अपन दो, तो दो जो है यह ऊपर चला जाएगा तो चार बाटा तीन अपन हो जाएगा, यहाँ पे गुने और यहाँ पे जो है दो बटा तीन हो जाएगा। तो तीन तिरिक नौ और चार दो आठ अपन दो, आठ अपन नौ जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। डी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे देखेंगे और यहाँ पे प्रश्न है कि तरंग दैर्ध्य बढ़ने से अपवर्तनांक का मान में क्या परिवर्तन होता है, घटता है, बढ़ता है, डी है, सी है, अपवर्तित रहता है, डी है, इनमें से को नहीं। देखिए जब तरंग दैर्ध्य बढ़ता है तो उस समय अपवर्तनांक में क्या परिवर्तन होता है, तो जो भी दोस्तों यहाँ पे ए बता रहे हैं घटता है यानी कि डिक्रीज करने लगता है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो इस प्रश्न का बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है इंग्लिश वाले यहाँ पे देख सकते हैं इंक्रीज करने लगेगा। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को कि ऑप्टिकल फाइबर एक प्रकार का क्या है, तो यहाँ पे ट्रांसमिशन लाइन, वेव गाइड लाइन और यहाँ पे है ट्रांसमिशन लाइन एवं वेव गाइड दोनों, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये प्रश्नोत्तर देखते ही आप सभी का आंसर आ जाना चाहिए कि optical fibre is one type. तो ये जो होता है ट्रांसमिशन लाइन भी होता है और वेव गाइड दोनों भी होता है, यानी कि जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा option number C. Optical fibre किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन यानी कि पूर्ण आंतरिक के सिद्धांत पर जो है आधारित रहता है। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. और इस क्लास का पीडीएफ जो है आप सभी को Telegram ग्रुप में मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। Telegram ग्रुप का जो लिंक है इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा, वहां से आप सभी ज्वाइन हो जाएगा। वहीं पर आप सभी को इन सभी प्रश्न का आंसर की के साथ जो है आप सभी को पीडीएफ मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे प्रकाश वर्ष मात्रक होता है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, यानी कि बार बार एग्जाम में आने वाले प्रश्नोत्तर में से यह एक है कि प्रकाश वर्ष जो है वह किसका मात्रक होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो ए है, जो भी दोस्त ए के साथ जाए दूरी यानी कि डिस्टेंस, जो कि राइट आंसर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। समय का क्या होता है, तो समय का सेकेंड होता है। ऊर्जा का मात्रा क्या होता है, तो जूल भी होता है, किलोवाट घंटा भी होता है, और जो है इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी जो है और ऊर्जा का मात्रक होता है, ये भी याद रखिएगा दोस्तों। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी आंसर टाइप करते चलिएगा दोस्तों, इससे पता चलेगा कि आपकी जो तैयारी है कितनी बेहतर तरीके से हुई है। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए, सेवन प्रश्न का सही आंसर क्या होगा कि क्लेडिंग का अपवर्तनांक क्रोड के अपवर्तनांक से डैश होता है, कम, ज़्यादा, बराबर और डी इनमें से कोई नहीं, सॉरी इनमें से सभी। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, क्लेडिंग का अपवर्तनांक क्रोड के अपवर्तनांक से डैश होता है, यानी कि कम होता है, याद रखिए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और जो भी दोस्त नए जुड़ेंगे चैनल से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को अगर लाइक नहीं किए होंगे तो जरूर लाइक भी कर लीजिए दोस्तों। आप सभी के लिए बेहतरीन सेशन है दोस्तों, क्योंकि ये चैप्टर अगर कंप्लीट करते हैं तो आपसे दस नंबर के लिए बोर्ड एग्जाम पूछा जाता है और दस नंबर इसी वीडियो से आपका कवर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न कवर करते हैं।
और यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न है कि पानी के अंदर हवा का बुलबुला डैश लेंस की तरह जो है व्यवहार करता है। A bubble of air inside the water behave like a dash lens. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि पानी के अंदर हवा का जो बुलबुला है वह किस लेंस की तरह जो है व्यवहार करता है। ऑप्शन है अवतल, उत्तल, दोनों और डी है, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो भी दोस्तों option number A con concave lens बता रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो इस प्रश्न का बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. और अवतल लेंस का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो हम लोग जो निकट दृष्टि दोष में जो है अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं और उत्तल लेंस का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो दूरदृष्टि दोष में, याद रखिएगा दोस्तों। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए यहाँ पे हम लोग नाइन नंबर प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न है, ये प्रश्नोत्तर हम लोग देखते ही इसका आंसर बता दिए होंगे आप सभी कि ऑप्टिकल फाइबर जो है किस सिद्धांत प्रकार करता है। Optical fibre communication is based on which of the following phenomenon. तो इसका राइट आंसर क्या होगा कि ऑप्टिकल फाइबर जो है किस सिद्धांत पर कार्य करता है, यानी कि प्रकाश तंतु। तो ये जो है पूर्ण अंतिपवर्तन जो भी दोस्त बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, जो कि राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. और व्यतिकरण में क्या होता है कि एक पतले फिल्म के रंग का जो कारण होता है वह व्यतिकरण के कारण ही संभव हो पाता है, एक पतले फिल्म के रंग के कारण। याद रखिएगा दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर होगा option number A. A is the right answer for this question. और यहाँ पे दसवां प्रश्न को देखिए, ये प्रश्नोत्तर देखते ही आप सभी का आंसर आ जाना चाहिए कि which of the following changes when a white ray of light enters the lens. तो यानी कि जब प्रकाश सॉरी जब श्वेत प्रकाश किसी श्वेत प्रकाश की किरण लेंस में प्रवेश करती है तो निम्न में से किसमें परिवर्तन होता है, वेग और तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य और वेग, आवृत्ति और डी है, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, क्या होगा दोस्तों कि जब श्वेत प्रकाश की किरण लेंस में प्रवेश करती है तो निम्न में से किसमें परिवर्तन होता है, तो वेग और तरंग दैर्ध्य में जो है वह परिवर्तन होता है। जो भी दोस्त ए बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही आंसर होगा option number A. A is the right answer for this question. चलिए नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि कांच के अवतल लेंस को जब पानी में डुबाया जाता है तो यह हो जाता है कम अभिसारी, अधिक अभिसारी, कम अपसारी और डी है, इनमें से कोई नहीं, यानी कि अधिक अपसारी। ये प्रश्नोत्तर बार बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है कि कांच के अवतल लेंस को जब पानी में डुबाया जाता है तब यह हो जाता है। तो इसका राइट आंसर जो भी सी बता रहे हैं यानी कि कम अपसारी, जो कि राइट आंसर होगा option number C. C is the right answer for this question. उम्मीद करते हैं यहाँ तक जो सेशन है आप सभी बहुत ही अच्छे से कवर किए होंगे। सेशन अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हैं तो जो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा दोस्तों। आप सभी के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण यह सेशन है और अपने दोस्तों को भी अधिक से अधिक बताने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है अब धाका तरीके से तैयारी हो रही है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि दो लेंस जो एक दूसरे के संपर्क में रखे हैं तो उस लेंस का समतुल्य लेंस क्या होता है।
उत्तल, अवतल, असमतल और बेलनाकार लेंस। तो यहाँ पे ये प्रश्न उत्तर देखते ही आप सभी का आंसर आ, आ जाना चाहिए, क्योंकि इसमें जो है उसी लेंस का बात किया गया है, यानी कि दो उत्तल लेंस जो है एक दूसरे के संपर्क में रखे हैं तो समतुल्य लेंस जो है या उत्तल लेंस ही निर्माण करेगा। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगर वहीं अगर प्रश्न में अगर अवतल लेंस रहता तो अवतल लेंस ही जो है निर्माण करता। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा option number A, A is the right answer for this question. आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि एक सरल सूक्ष्मदर्शी से बना हुआ प्रतिबिंब होता है, काल्पनिक सीधा, वास्तविक उल्टा, वास्तविक सीधा और डी है वास्तविक उल्टा। तो यहाँ पे इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा कि एक सरल सूक्ष्मदर्शी से बना हुआ प्रतिबिंब कैसा होता है, तो काल्पनिक और सीधा होता है, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और रेटिना पर कैसा बनता है, तो रेटिना पर जो है वास्तविक और उल्टा उस पर प्रतिबिंब बनता है, ये रे-, ये रेटिना पर याद रखेगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि किसी संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता की नली की, की लंबाई जो है डैश के व्युत्क्रमानुपाती होती है, वर्ग के समानुपाती होती है, पर निर्भर करती है, या देखिए लंबाई बढ़ाने पर जो है बढ़ती है, याद रखिएगा। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता की नली की लंबाई जब बढ़ाते हैं तो ये भी बढ़ने लगती है, यहाँ पे यानी कि बढ़ने पर सीधे रूप से ये बढ़ता है, यानी कि जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इंग्लिश वाले स्टूडेंट यहाँ पे इंग्लिश देख सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है और यहाँ पे प्रश्न, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि जब माइक्रोस्कोप की नली की लंबाई बढ़ाई जाती है तब आवर्धन क्षमता में क्या परिवर्तन होती है। देखिए यहाँ पे माइक्रोस्कोप की नली की लंबाई की बात किया गया है कि जब माइक्रोस्कोप नली की लंबाई जब बढ़ाई जाती है तब आवर्धन क्षमता में क्या परिवर्तन होता है। ऑप्शन है इंक्रीज यानी कि बढ़ती है, डिक्रीज यानी घटती है, शून्य हो जाती है, जीरो हो जाती है या अपरिवर्तित रहती है यानी कि कांस्टेंट रहती है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, पंद्रहवां प्रश्न का। उम्मीद करते हैं आप सभी इस प्रश्न का आंसर दे दिए होंगे कि जब माइक्रोस्कोप की नली की लंबाई बढ़ाई जाती है तो आवर्धन क्षमता जो है वह इंक्रीज करने लगती है यानी कि बढ़ने लगती है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this question. और जो भी दोस्त नए जुड़े हैं चैनल से, आप सभी का बिल्कुल ही स्वागत है इस परिवार में दोस्तों, जरूर ही सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और ये प्रश्नोत्तर अभी ही हम आप सभी को बताए थे कि जब हम किसी वस्तु को देखते हैं तो रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब कैसा होता है, यानी कि सर्वप्रथम जो है रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है। तो उम्मीद करते हैं आप सभी जो है ये प्रश्नोत्तर देखते ही जो है गोली की तरह इसका आंसर बता दिए होंगे कि इस प्रश्न का राइट आंसर सबसे पहले हम ही बताएंगे। तो बता दीजिए दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। तो ऑप्शन है वास्तविक सीधा, वास्तविक उल्टा, काल्पनिक सीधा और डी है काल्पनिक उल्टा। तो ये प्रश्न उत्तर का जो भी दोस्त बी बता रहे हैं काल्पनिक और उल्टा, जो कि राइट आंसर आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. चलिए यहाँ पे हम लोग सत्रहवां प्रश्न का भी बारे में डिस्कस कर लेते हैं। और यहाँ पे प्रश्न देखिए, इससे रिलेटेड जो है दो प्रश्नोत्तर हर साल पूछे जाते हैं और हमेशा पूछे ही जाएंगे दोस्तों। दो प्रश्नोत्तर पूछेंगे या तो तीन प्रश्नोत्तर जो है हर साल पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जाम में। तो आइए इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं और कि किस दोष, दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का उपयोग करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसका आंसर जानेंगे, उसके बाद जो है और क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो, जो भी दोस्त यहाँ पे अवतल लेंस का बात, बात कर रहे हैं, यानी कि अवतल लेंस का उपयोग कहाँ करते हैं, तो उसमें जो है निकट दृष्टि दोष में करते हैं। यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर, आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this question. निकट दृष्टि दोष में जो है अवतल लेंस का व्यवहार करते हैं और दूरदृष्टि दोष में जो है उत्तल लेंस का व्यवहार करते हैं, ये भी याद रखिएगा। और ज़्यादा दूरदर्शिता में जो है बाईफोकल लेंस का प्रयोग करते हैं, बाईफोकल, बाईफोकल यहाँ पे लिखेंगे, बाईफोकल लेंस का प्रयोग करते हैं। तो वहीं अस्टोमेटिज्म में यानी कि अबिंदुकता में जो है बेलनाकार लेंस का प्रयोग करते हैं, ये भी याद रखिएगा दोस्तों। बेलनाकार लेंस का प्रयोग जो है हम लोग अस्टोमेटिज्म में यानी कि अबिंदुकता में करते हैं, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this question. चलिए नेक्स्ट प्रश्न कवर करते हैं। और यहाँ पे अठारहवां प्रश्न है कि परावर्तक दूरदर्शक का अभिदृश्यक डैश का एक अवतल दर्पण होता है। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि the objective of reflecting telescope is a concave mirror of. तो यहाँ पे इसका राइट, राइट आंसर क्या होगा कि परावर्तक दूरदर्शक का अभिदृश्यक का डैश एक अवतल दर्पण होता है, तो ये अधिक फोकस दूरी और बड़े द्वारक होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आइए दोस्तों यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न कवर करते हैं। ये भी, ये भी प्रश्न उत्तर देखते ही आप सभी का आंसर आ जाना चाहिए कि सामान्य समायोजन से खगोलीय दूरदर्शक की लंबाई होगी। तो F O, F O minus F E, F O गुने F E, F, F O upon F E और F O plus F E. तो यहाँ पे सामान्य समायोजन के लिए पूछा गया है कि खगोलीय दूरदर्शक की लंबाई क्या होते हैं, तो खगोलीय दूरदर्शक की लंबाई बराबर क्या होते हैं, तो F O plus F E होते हैं, F O plus F E, जो कि हम लोगों को ऑप्शन नंबर डी में दिखाई दे रहा है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा option number D, D is the right answer for this question. उम्मीद करते हैं यहाँ तक जो सेशन है आप सभी बहुत ही अच्छे से कवर किए होंगे। सेशन अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब ही कर लीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि निकट दृष्टि दोष से वाली आंख साफ साफ देख सकती है, तो eye with myopia can see clearly object that are lying. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि निकट दृष्टि दोष वाली जो आंख होती है वह साफ साफ देख सकती है, तो निकट दृष्टि दोष में जो है निकट की वस्तुओं को ही जो है वह साफ साफ दिखाई देती है, लेकिन दूर की नहीं। और दूर दृष्टि में क्या होता है कि दूर की वस्तुएं साफ साफ दिखाई देती है लेकिन नज़दीक नहीं, वह दूर दृष्टि दोष कहलाती है। तो वहीं यहाँ पे निकट दृष्टि में जो है निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि नज़दीक वस्तुएं साफ साफ दिखाई देती है, दूर के नहीं, निकट दृष्टि दोष कहलाती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो जो सी बता रहे हैं उनका बिल्कुल यानी कि हंड्रेड परसेंट राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और लास्ट में कमेंट कीजिए कि आपका जो है कितना सही हुआ। और पराव-, परावर्तक दूरबीन का अभिदृश्यक अवतल लेंस का बना होता है, यानी कि अवतल दर्पण का बना होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न कवर करते हैं।
और यहाँ पे प्रश्न है कि आँख की निकट और दूर दोनों वस्तुओं को साफ साफ देखने के लिए दे, सॉरी देखने की क्षमता को डैश कहते हैं। ऑप्शन समंजन क्षमता, निकट दृष्टि, दृष्टता, दूर और यहाँ पे कोई नहीं। The ability of the eye to see both near and far things clearly is called. तो यहाँ पे आँख की निकट और दूर दोनों वस्तुओं को साफ दे, देखने की क्षमता को समंजन क्षमता कहते हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे सूक्ष्मदर्शी की अंतिम प्रतिबिंब बनता है, तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का जो अंतिम प्रतिबिंब बनता है वह आभासी और उल्टा बनता है, याद रखेगा। The final image of compound microscope is, तो आभासी और उल्टा जो है इस प्रश्न का सही आंसर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये जो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this virtual और इन्वर्टेड जो है ये प्रतिबिंब बनता है। और यहाँ पे प्रश्न है कि एक प्रिज्म से होकर गुजरने वाले श्वेत प्रकाश का न्यूनतम विचलन अवयव इनमें से किसका हो जाएगा? लाल, बैंगनी, हरा और पीला। तो यहाँ पे देखिए न्यूनतम विचलन पूछा गया है, सबसे अधिक विचलन किसका होता है? तो वह बैंगनी रंग का होता है, क्योंकि इसका तरंग दैर्ध्य जो है वह सबसे कम होता है बैंगनी रंग का। और यहाँ पे न्यूनतम किसका हो जाएगा? तो ये लाल का हो जाएगा, क्योंकि लाल का जो तरंग दैर्ध्य होता है यानी कि वेवलेंथ जो लाल का जो, जो होता है वह सबसे अधिक होता है, याद रखिएगा दोस्तों। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। आशा करते हैं कि आप सभी जो है इस यहाँ तक जो वीडियो जो है आप सभी बहुत ही अच्छे से कवर किए होंगे। सेशन अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो जो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न के बारे में डिस्कस कर रहे हैं कि इंद्रधनुष का निर्माण जिस कारण से होता है वह है, यानी कि the reason why rainbow is created is. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि इंद्रधनुष का निर्माण जो है जिस कारण से होता है वह वर्ण विक्षेपण ही होता है, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है, जो भी दोस्त सी के साथ जा रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। विवर्तन में क्या होता है कि अवरोधकों से मुड़ जाने की प्रक्रिया जो है वह विवर्तन कहलाता है दोस्तों, विवर्तन। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, C is the right answer for this question. Next प्रश्न है, और यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं कि value of reflective index by increasing wavelength, यानी कि तरंग दैर्ध्य के बढ़ने के साथ अपवर्तनांक में क्या परिवर्तन होता है। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि तरंग दैर्ध्य बढ़ने से अपवर्तनांक का मान क्या होता है, तो वह डिक्रीज करने लगता है, यानी कि घटने लगता है, याद रखेगा। इस प्रश्न का राइट आंसर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है, और यहाँ पे सताइस सत्ताईस नंबर प्रश्न की आकाश का नीला प्रतीत होना प्रकाश के डैश के कारण के कारण होता है। The sky appears blue because of dash of light. तो यहाँ पे इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा कि आकाश का नीला प्रतीत होना प्रकाश के डैश के कारण होता है। तो ये प्रश्न उत्तर देखते ही आप सभी का आंसर आ जाना चाहिए दोस्तों कि ऑप्शन ए परावर्तन, अपवर्तन, प्रकीर्णन और डी है व्यक्तिकरण। तो ये जो भी दोस्त सी के साथ जा रहे हैं प्रकीर्णन, उनका राइट आंसर होगा option number C, C is the right answer for this question. और जो भी दोस्त लाइक नहीं किए होंगे अभी तक जरूर ही लाइक कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है।
और इस क्लास का पीडीएफ आप सभी को Telegram ग्रुप में मिल जाएगा। वैसे आप सभी जो है Telegram ग्रुप जरूर ही ज्वाइन हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे बहुत ही धाकड़ प्रश्न है दोस्तों, ये प्रश्नोत्तर हर साल पूछा जाता है कि पतले प्रिज्म से उत्पन्न विचलन होता है। जब भी दोस्तों पतले प्रिज्म का कहे या म्यू अपवर्तनांक के लिए कहे तो ये सभी सेम ही क्वेश्चन होता है, तो यह म्यू माइनस वन इंटू में ए होता है, इस प्रश्न इंटू में एक होता है, सॉरी ए हो जाता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो ए है, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this question. तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न कवर करते हैं। और यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न है कि प्राथमिक इंद्रधनुष में दिखाई देता है भीतर की ओर डैश रंग का चाप। तो देखिए प्राथमिक इंद्रधनुष में जो है बैंगनी रंग का चाप दिखाई देता है भीतर की ओर, और द्वितीयक में जो है वह लाल का दिखाई देता है, यह भी याद रखिएगा। जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, और यहाँ पे द्वितीयक में क्या हो जाएगा, तो द्वितीयक इंद्रधनुष में दिखाई देता है भीतर की ओर तो वह लाल रंग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. आइए दोस्तों यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट प्रश्न कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि प्रकाश के तरंग के कारण क्या होता है, तो रंग का कारण क्या होता है, इसका तरंग दैर्ध्य, इसका वेग, इसकी चाल या आयाम। The reason of for the colour of light. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि प्रकाश के रंग का जो है कारण क्या होता है। तो आशा करते हैं आप सभी ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएंगे। जो भी दोस्त ए के साथ जा रहे हैं इसका तरंग दैर्ध्य जो कि राइट आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this question. बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। चैनल पर अगर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो जरूर लाइक भी कर लीजिएगा दोस्तों। और जब प्रकाश का संचरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में होता है तो डैश का मान नहीं बदलता है। यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का मान यानी कि आवृत्ति का मान जो है नहीं बदलता है, याद रखिएगा दोस्तों। जब प्रकाश का, का संचरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है यानी कि होता है तो फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति का मान में जो है परिवर्तन नहीं होता है, याद रखिएगा। आवृत्ति जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आवृत्ति का मात्रा जो है वह हर्ट्ज होता है, ये भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न कवर करते हैं। और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट प्रश्न, यहाँ पे प्रश्न भी यहाँ पे खत्म हो चुका है। यहाँ पे बत्तीस नंबर प्रश्न, यहाँ फ्रीक्वेंसी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं। अगर इतना अगर सवाल को अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो आपसे जो है बोर्ड एग्जाम में इस पार्ट से इतना ही क्वेश्चंस में से जो है आप सभी के बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आशा करते हैं ये जो सेशन है आप सभी बहुत ही अच्छे से कवर किए होंगे। और आपको बता दें इस क्लास का पीडीएफ जो है आप सभी को बिल्कुल ही फ्री में आप सभी को Telegram ग्रुप में मिल जाएगा दोस्तों। क्लास होने के बाद जो है आप सभी को Telegram ग्रुप में मिल जाएगा। और Telegram ग्रुप और WhatsApp group में अगर नहीं जुड़े होंगे तो दोनों का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप जो है दोनों में जरूर ही जुड़ने का प्रयास कीजिएगा। सभी जगह जो है आप सभी को पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। WhatsApp ग्रुप और Telegram ग्रुप में पीडीएफ आप सभी को वहीं पे Telegram ग्रुप जो ही ज्वाइन होने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे सभी प्रकार के पीडीएफ वहीं पे मिलती है। तो उम्मीद करते हैं ये सेशन आपसे बहुत ही अच्छे से कवर किए होंगे। सेशन अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, एक लाइक जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, और लास्ट में कमेंट कीजिए कि आपका जो है कितना सही हुआ और ये सेशन आपको कैसा लगा। तो अपने दोस्तों के पास भी अधिक से अधिक शेयर करने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो है धाकड़ तैयारी करवाई जा रही है दोस्तों, ठीक है। तो मिलेंगे ने-, नेक्स्ट क्लास में नई उम्मीदें के साथ। तो हंसते रहो, मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। अभी कितना है दोस्तों, जय हिंद।